नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको तुलसी के सूखे पत्तों से एक विशेष उपाय बताएँगे। इस उपाय को आप अपने घर में अवश्य करें। यह उपाय इतना प्रभावशाली है कि इस उपाय को करने से कुछ ही दिनों में आपको इसका चमत्कार देखने को मिलेगा। आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, साथ ही पैसे जैसी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को पूजनीय माना गया है। कहते हैं जिस घर में तुलसी का हरा भरा पौधा होता है उस घर में माँ लक्ष्मी का निवास होता है। साथ ही उसके घर में पैसे जैसी समस्याओं का सामना भी नहीं करना पड़ता। अगर वहीं तुलसी का पौधा सूख रहा है तो इस बात का संकेत है कि आपके घर से माँ लक्ष्मी रूठ कर जाने वाली हैं और आपके घर में पैसे जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपके घर में भी तुलसी का पौधा सूख रहा है तो आप इस विशेष उपाय को अवश्य कर लें। ऐसा करने से आपके घर में ये मुसीबतें नहीं आएँगी, माँ लक्ष्मी आपके घर से रूठ कर नहीं जाएँगी, ना ही आपके घर में पैसे जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा।
इस उपाय को करने के लिए एक लाल कपड़ा लें। उस लाल कपड़े पर सूखी हुई तुलसी की पत्तियों को रख लें। फिर उन पर थोड़ा सा गंगा जल छिड़कें। गंगा जल छिड़कने के बाद भगवान श्री हरि का स्मरण करें।
और उनसे प्रार्थना करें कि आपके घर में ऐसी मुसीबतें ना आएं, माँ लक्ष्मी आपके घर से रूठ कर ना जाए। कहते हैं जहाँ भगवान श्री हरि का नाम लिया जाता है वहाँ माँ लक्ष्मी पहले से ही पहुँच जाती हैं। इसलिए भगवान श्री हरि का नाम लेकर उस वस्त्र में रखी हुई पत्तियों की पोटली बना लें। पोटली बनाने के बाद उस पोटली को आप अपने घर की तिजोरी या अपने पर्स में रख लें। उसके बाद आपके जीवन में पैसे जैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। माँ लक्ष्मी आपके घर में निवास करेंगी। उम्मीद है आज की यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।